उत्तराखंड के इतिहास में आज एक बहुत बड़ा दिन है। आज यूसीसी को लेकर के कमेटी ने जो ड्राफ्ट तैयार किया है वो सरकार को सौंपने वाले हैं। ड्राफ्ट सौंपने के बाद यूसीसी भविष्य में किस ओर जाएगा ये देखने वाली बात होगी, लेकिन 2015 में सुप्रीम कोर्ट ने जिस शख्स ने पहली पीआईएल की थी यूसीसी को लेकर के, वो हमारे साथ हैं ashwiniupadhyay जी। जानेंगे उनसे आज उनके लिए कितना बड़ा दिन है। सर, आपके द्वारा पहली पीआईएल सुप्रीम कोर्ट में की गई थी। उत्तराखंड वो पहला राज्य ऐसा बनने जा रहा है जहां पर यूसीसी लागू होने वाला है, इसको लेकर के क्या कहेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो मैं उत्तराखंड की जनता को, उत्तराखंड की सरकार को और उत्तराखंड के मुख्यमंत्री धामी जी को बधाई देता हूँ, धन्यवाद देता हूँ कि जो संविधान निर्माताओं की मंशा थी, जो उनका सपना था, जो डॉक्टर अंबेडकर, सरदार पटेल, श्यामा प्रसाद मुखर्जी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, रफ़ी अहमद किदवई का जो सपना था कि भारत में सबको एक समान अधिकार मिले, उस दिशा में पहली बार कोई कंक्रीट काम हुआ है तो उत्तराखंड में हुआ है। आज़ादी के बाद पहली बार किसी ने यूसीसी कमेटी बनाई है तो उत्तराखंड में। आज यूसीसी पे कमेटी अपनी ड्राफ्ट भी सौंप देगी। अगले एक सप्ताह के अंदर विधानसभा में पास भी हो जाएगा और कानून भी बन जाएगा। और मुझे ऐसे लगता है कि ये जो यूसीसी आ रहा है, यूसीसी का मतलब UttrakhandCivilCode, ये UttrakhandCivilCode भारत के अन्य राज्यों के लिए भी एक नज़ीर का काम करेगा, उनके लिए एक मॉडल बन जाएगा और फिर आने वाले टाइम में धीरे-धीरे सेंट्रल गवर्नमेंट भी इसको अडॉप्ट कर लेगा। जहाँ तक यूसीसी की बात है, ये कुछ किसी से लेता नहीं है, ये केवल देता है। धार्मिक मामलों में कोई इंटरफेरेंस नहीं होगी। जैसे लोग मंदिर जाते हैं मंदिर जाएंगे, जो नमाज पढ़ते हैं मस्जिद में नमाज पढ़ेंगे, जो सात फेरे करते हैं वो सात फेरे करेंगे, जो निकाह काजी के द्वारा ये निकाह होता है वैसे ही होता रहेगा, वो सब कुछ चलता रहेगा। जो कुरीतियाँ आई गुलामी के दौरान, चाहे मुगल काल के दौरान कुरीति आई या ब्रिटिश काल के दौरान कुरीति आई, वो कुरीतियाँ खत्म हो जाएंगी। शादी विवाह की उम्र सबकी समान हो जाएगी। Grounds of divorce, procedure of divorce सबके लिए कॉमन हो जाएगा। गुजारा भत्ता सबको मिलना शुरू हो जाएगा। बच्चा गोद लेने का अधिकार सबको मिल जाएगा। बच्चे के भरण पोषण का अधिकार सबको मिल जाएगा। माता पिता की देखभाल का अधिकार सभी बेटियों को हो जाएगा। विरासत का एक समान अधिकार सबको हो जाएगा। वसीयत का एक समान अधिकार सबको हो जाएगा। एक पति एक पत्नी का नियम सब पे लागू हो जाएगा। हलाला जैसी कुरीति एकदम कंप्लीट बैन हो जाएगी। तो मेरा ये मानना है कि उत्तराखंड की बेटी, वो चाहे हिंदू की बेटी हो या मुस्लिम की बेटी हो या पारसी की बेटी हो या ईसाई की बेटी हो, उसके लिए बहुत सुखद दिन है। सबको इसमें मिल के जश्न मनाना चाहिए कि जो काम 75 साल में अन्य राज्यों ने नहीं किया, वो काम उत्तराखंड में आज होने जा रहा है।
आपने वो ड्राफ्ट पढ़ा है सर, जो ड्राफ्ट सरकार को सौंपा जा रहा है?
देखिए, हमने ड्राफ्ट नहीं पढ़ा है, लेकिन यूसीसी पे हमने पिछले 10 साल में पूरी दुनिया का ड्राफ्ट पढ़ा है। हमने अमेरिका का ड्राफ्ट पढ़ा है, सिंगापुर का पढ़ा है, ब्रिटेन का पढ़ा है, गोवा में एक पहले से चल रहा है उसका भी पढ़ा है, और जापान का हमने यूसीसी पढ़ा हुआ है। यूसीसी में केवल और केवल जो सिविल राइट है और ह्यूमन राइट है, ये सबको एक बराबर कर दिया जाता है। जो भेदभाव वाले कानून है वो ख़त्म कर दिए जाते हैं। यूसीसी का मतलब ये हुआ कि अगर हमारी चार बेटी है तो जब तक वो चारों बेटियाँ हमारे घर में रहती हैं, उनके राइट इक्वल होते हैं। अभी हो क्या रहा है कि शादी के बाद उनके राइट बदल जा रहे हैं। अब यूसीसी आने के बाद वो शादी के बाद भी वो अगर चार बेटी में एक हिंदू शादी करती है, एक मुस्लिम से करती है, एक पारसी से करती है, एक ईसाई से करती है, तो चारों के अधिकार नहीं बदलेंगे, उनका प्रॉपर्टी राइट नहीं बदलेगा, उनका विरासत का वसीयत का अधिकार खत्म नहीं होगा, उनका गुजारा भत्ता का अधिकार नहीं बदलेगा, इक्वल राइट सबको हो जाएगा।
देखिए, जिस तरह से यूसीसी को लेकर के कई बातें सामने आती हैं, यूसीसी को लेकर के विपक्ष का कहना है कि उनको तो ड्राफ्ट नहीं दिया गया। यूसीसी एक ऐसा कानून है जिसको लेकर के कई विरोधाभास भी हैं। मुस्लिम समाज हो या अन्य समाज हो, उनमें कई तरह के इस प्रकार की प्रथा हैं जो अलग अलग हैं। अब यूसीसी आ जाने के बाद जब वो सारी चीज़ें एक जैसी हो जाएँगी तो जो विरोधाभास है वो बढ़ेगा या घटेगा इससे? क्योंकि
नहीं, प्रथा में कोई इंटरफेयर नहीं होगा, रीतियों में कोई इंटरफेयर नहीं होगा, कुप्रथाएँ खत्म होंगी, कुरीतियाँ खत्म होंगी। भारत का संविधान कुरीतियों को आगे बढ़ाने का अधिकार नहीं देता। भारत का संविधान रीतियों को अधिकार देता है, प्रथा को मानने का अधिकार देता है, कुप्रथा और कुरीति का नहीं देता।
नहीं, छोटा सा सवाल है सर मेरा, जैसे मान के चलिए मैं चेकिंग हो रही है कहीं सड़क पर, मैं जाता हूँ बिना हेलमेट के तो मेरी मेरा चालान कटेगा, लेकिन कुछ सरदार जी जाते हैं तो उनका चालान नहीं कटेगा।
देखिए, वो तो जो, जो बेसिक टेनेट्स हैं, बेसिक टेनेट्स तो सबको मिला हुआ है। जैसे फाइव टेनेट्स ऑफ इस्लाम है, फाइव टेनेट्स ऑफ सिखिज्म है, फाइव टेनेट्स ऑफ क्रिश्चियनिटी है, वो सबको मिला हुआ है। तो वो जो उनका साफा बांधने का अधिकार है वो उनके फाइव टेनेट्स में आता है। तो फाइव टेनेट्स जो इस्लाम का फाइव टेनेट है कि भाई हमको हज पे जाना है, वो कोई नहीं छीन सकता। जो हमको रोज़ा रखना वो कोई नहीं छीन सकता, वो कोई भी सरकार आ जाए। तो जो मेन टेनेट्स होते हैं किसी भी रिलीजन को, वो सरकार नहीं करती है। और यूसीसी का मतलब ऐसे टेनेट से है भी नहीं। यूसीसी का मतलब धर्म, मजहब, इबादत के तरीके से नहीं है। यूसीसी का मतलब ये हुआ सिविल राइट सबका इक्वल हो जाए, कॉमन हो जाए। और यूसीसी ये भारत में संविधान है, संविधान दो शब्दों से मिलकर बना है, संविधान। ऐसा विधान जो सबके लिए समान हो उसको कहते हैं संविधान। दुर्भाग्यवश भारत में आज भी और खासतौर पर उत्तराखंड में भी हिंदू का अलग विधान चल रहा है, मुस्लिम का अलग विधान है, पारसी का अलग विधान, ये विधान खत्म हो जाएँगे, सबके लिए एक कॉमन एक, एक कानून हो जाएगा, जजों के लिए भी अच्छा हो जाएगा, वकीलों।
मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड क्या होगा, समाप्त हो जाएगा?
मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड कोई संस्था थोड़ी है ना, वो कोई संवैधानिक संस्था है ना कोई कानूनी संस्था है, वो तो एक एनजीओ है। उन्नीस सौ तिहत्तर में उसको इंदिरा गांधी जी ने रजिस्ट्रेशन कराया था। अब उसको इतना ज़्यादा प्रचारित किया गया कि उनको सबको लगता है कि पर्सनल लॉ बोर्ड कोई संवैधानिक संस्था या कानूनी संस्था
उत्तराखंड में उसकी कोई वैल्यू नहीं रहेगी फिलहाल इस यूसीसी के लागू होने के बाद।
नहीं। उत्तराखंड छोड़िए, भारत के किसी भी राज्य में उसकी कोई कानूनी वैल्यू नहीं है। भारत के किसी भी राज्य में पर्सनल लॉ बोर्ड की कोई हैसियत नहीं है। भारत में 25 लाख एनजीओ हैं, उसी में से एक एनजीओ पर्सनल लॉ बोर्ड भी है। और जहां तक आपने पर्सनल लॉ बोर्ड का सवाल कर दिया, मैंने हलाला चैलेंज किया, पर्सनल लॉ बोर्ड हलाला का समर्थन कर रहा है। मैंने मुताह मिसियार चैलेंज किया, पर्सनल लॉ बोर्ड उसका समर्थन कर रहा है।
मैंने जो है बहुविवाह को चैलेंज किया, पर्सनल लॉ बोर्ड उसका भी समर्थन किया है। तो अगर आप पर्सनल लॉ बोर्ड का रिकॉर्ड देखें इतिहास, तो वो केवल और केवल कुरीतियों का समर्थन करता है, कभी वो रिफॉर्म की बात नहीं करता।
अच्छा, ये अब लागू हो जाएगा उत्तराखंड में, तो उसको किस नज़र से आप देखते हैं?
मेरा मानना है कि जब UttrakhandCivilCode यहाँ बाहर लग जाएगा उत्तराखंड में, तो ये एक सबके लिए एक मॉडल हो जाएगा, एक बेंचमार्क हो जाएगा। आने वाले टाइम में इसमें भारत के जो अन्य राज्य हैं वो भी इसको अडॉप्ट करेंगे, और जब कई राज्य अडॉप्ट कर लेंगे तो आने वाले टाइम में केंद्र सरकार भी अडॉप्ट कर लेगा। मेरा ये मानना है कि एक बहुत अच्छा एक मॉडल आने वाला है।
हमारे साथ बात करने के लिए ashwiniupadhyay जी थे। सुप्रीम कोर्ट में इनके द्वारा पहली पीआईएल डाली गई थी यूसीसी को लेकर। अब उत्तराखंड में यूसीसी लागू होने वाला है। अब देखने वाली बात ये होगी विपक्ष जिस तरह से आरोप लगा रहा है, उनके आरोपों में कितनी जान है। यूसीसी लागू होने के बाद उत्तराखंड की जनता को क्या मिलने वाला है। Danish Khan, ABP live, Dehradun.